नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपको बिना मिल्क पाउडर, बिना खोया, बिना किसी आटे के, बिना कुक किए हुए बहुत ही आसान तरीके से झटपट बनने वाला पेड़ा बना के दिखाने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये पेड़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पाव कप घी लिया है। फिर उसके बाद हमें इसमें चार चम्मच चीनी के पाउडर डालनी है। तो मैंने यहाँ चार चम्मच चीनी को मिक्सर के बर्तन में डाल के उसका पाउडर बनाया है। तो आप ये अपने स्वाद के अनुसार भी ले सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो आप इन्हें मिक्स करने के लिए हाथ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर उसके बाद हमें इसमें पाव चम्मच इलायची पाउडर डालनी है और इसे भी हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर उसके बाद मैंने यहाँ आधा कप रोस्ट किए हुए चने लिए हैं। तो हमें आधा कप रोस्ट किए हुए चने लेने हैं और उनका पाउडर बनाना है। फिर हमें रोस्ट किए हुए चने का पाउडर इसमें डालना है। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पाव कप चॉप किया हुआ बादाम लिया है, तो वो इसमें हमें डालना है। तो आप इसमें काजू या किशमिश भी डाल सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स होने चाहिए। तो आप इन्हें हाथ से भी अच्छी तरह से मिक्स कर सकते हो। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हाथ से अच्छी तरह से मिक्स करना है और इन्हें हमें गूंद लेना है। तो यहाँ मैंने इन्हें गूंद लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इसके पेड़े बनाने हैं। तो उसके लिए हमें थोड़ा सा डो हाथ पे लेना है और इसके हमें गोल गोल आकार में पेड़े बनाने हैं। तो ये देखिए इस तरह से। तो आप चाहो तो इस डो की चौकोनी या त्रिकोणी आकार में बर्फियाँ भी बना सकते हो, नहीं तो आप इसके गोल गोल लड्डू भी बना सकते हो, तो वो भी बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो इस तरह से हमें इसके पेड़े बना लेने हैं। तो आप इस डो के अलग-अलग डिज़ाइन में भी इसके पेड़े बना सकते हो। तो हमें इस तरह से इसके सारे पेड़े बना लेने हैं। तो यहाँ मैंने इस डो के सारे पेड़े बना लिए हैं। फिर उसके बाद अभी हमें इसके ऊपर गार्निशिंग करनी है। तो आप चाहो तो इसके ऊपर काजू, किशमिश या केसर से भी गार्निशिंग कर सकते हो। तो हमें इसके ऊपर ऐसे चॉप किए हुए बादाम डालने हैं और इनकी गार्निशिंग करनी है। तो अभी यहाँ पेड़े बनके तैयार हो चुके हैं खाने के लिए। तो आप ऐसे ही आसानी से घर में बिना कुक किए हुए ये बहुत ही टेस्टी पेड़े बना सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नई वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks for watching my video.